Hello friend, education job update YouTube channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक न्यू वीडियो लेके आ रहा हूं, जिस वीडियो का नाम है बिहार जीविका AcAreacoordinator फाइनल जॉइनिंग जल्द और कब होगा देखें। तो इसका फाइनल जॉइनिंग जल्द होने वाला है और आप लोगों को ज्वाइनिंग का प्रक्रिया अगर आप लोगों को शनिवार तक में पब्लिश नहीं करता है, सूचना के अनुसार, अधिकारियों के सूचना के अनुसार, बातचीत के अनुसार और पता जिस तरह से चला है कि शनिवार तक में पब्लिश किया जाएगा साइट पे ज्वाइनिंग का एक लिंक अपडेट। अगर आप लोग को यह प्रक्रिया साइट पर शनिवार तक में नहीं आता है तो इस महीने के लास्ट दिन तक में इसका रिजल्ट आ जाएगा। अगर आप लोग को अगर इस महीने में भी नहीं आता है, यह प्रक्रिया आपको अगले छः तारीख के बाद, दिसंबर के छः तारीख के बाद आएगा, क्योंकि इसके आप लोग भी जानते हैं दिसंबर की साल खत्म होते ही आप लोग जानते हैं 2021 नए साल में प्रवेश करिएगा। लेकिन संभावना यह है कि एरिया कोऑर्डिनेटर का ज्वाइनिंग 15 दिसंबर से प्रक्रिया शुरू हो जाएगा। तो आप लोग तैयार रहे, सारा डॉक्यूमेंट तैयार कर ले, क्या डॉक्यूमेंट चाहिए उसका एक अलग वीडियो बनेगा जब आप लोग के कमेंट को मद्देनजर देखते हुए। आप लोगों के कमेंट का डिमांड अगर होगा कि इसके डॉक्यूमेंट पे वीडियो बनाया जाए तो फिर मैं उसका वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए। तो आप लोग अपडेट रहे और इसका जानकारी आप लोग को किस तरह से कैसे पता चलेगा उसके लिए आप education job update YouTube channel को सब्सक्राइब कर ले और जल्द से अगर चाहते हैं नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे तो रेड कलर के सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे ताकि नोटिफिकेशन के माध्यम से मेरा हर एक वीडियो आप तक पहुंचता रहेगा। तो मैं आज के दिन में देखता हूं क्या कुछ अपडेट आया है जीविका के ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो आप लोगों को ले चलूंगा जीविका के ऑफिशियल वेबसाइट पे और वहां मैं दिखाता हूं क्या कुछ अपडेट है। तो जल्द और कब होगा देखें, और यह प्रक्रिया जल्द होने वाला है, आप लोग तैयार रहे तो जरूर देखें वीडियो को अंत तक। जैसे कि आप के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका है की और, और अनाउंसमेंट में आप है कि एरिया कोऑर्डिनेटर कब शुरू होगा, तो जरूर देखें। जैसे आप तो आपको अपडेट, तो आज के दिन में क्या अपडेट कुछ आया है कि नहीं आया है, अभी तक तो फिलहाल नहीं दिया गया है। तेईस नवंबर के बाद अपडेट को रोक दिया गया है का अपडेट फाइनली हमको लग रहा है कि शनिवार तक में अपडेट दे देगा कि एरिया कोऑर्डिनेटर का ज्वाइनिंग कब और कहां होगा। आपको अपना होम डिस्ट्रिक्ट या अदर डिस्ट्रिक्ट, ये आपको जानकारी जीविका के अपडेट आने के बाद पता चलेगा। लेकिन जहां तक मेरा अनुभव है, आपको अपना होम डिस्ट्रिक्ट तो नहीं होगा, और ख़ास करके जो लड़की छात्र स्टूडेंट है जो इसमें पास किए हैं, हो सकता है संभवतः 80% उसको हो सकता है अपना डिस्ट्रिक्ट के अपना किसी प्रखंड में मिले, होम प्रखंड तो नहीं मिलेगा। पुरुष वर्ग के जितने भी है कैंडिडेट उसको हो सकता है तो अदर डिस्ट्रिक्ट मिल सकता है। यह जानकारी आपको मैं अपने education job update YouTube channel के माध्यम से दे रहा हूं। तो जल्द से जल्द अपडेट पाने के लिए आप लोग मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, कमेंट में करना न भूले कि आप किस जिले से हैं, किस स्टेट से हैं। मैं वहां तक का वैकेंसी जानकारी पहुंचाने का काम करूंगा और मैं यह भी बताऊंगा कि आपको कैसे अपना जिला में प्रवेश और आप कितने दिनों के बाद अपने जिला में कैसे अपना ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। तो यह सारा प्रक्रिया आपको मैं दिखाने वाला हूं। तो फिलहाल मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।